फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope सब बहुत अच्छे होंगे, सबकी पढ़ाई भी और लाइफ भी I hope so काफी अमेजिंग चल रही होगी। मैं हूं आपकी अपनी Khushboo ma'am, biology master teacher at Vedantu, और आज के इस पर्टिकुलर सेशन में हम करने वाले हैं आपके पूरे 30 क्वेश्चंस प्रैक्टिस। इतने सारे क्वेश्चंस जो आपके तीनों ही चैप्टर से होने वाले हैं, लाइफ प्रोसेस से भी, कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन से भी, एंड साथ साथ में आपके how do organism reproduce chapter से भी। ये सारे चैप्टर्स के क्वेश्चन आज हम इस सेशन में प्रैक्टिस करेंगे। मिड टर्म्स के लिए आपके बहुत इंपॉर्टेंट हैं, वेराइटी ऑफ क्वेश्चंस हैं जो आप प्रैक्टिस कर सकते हो। चलो तो मेक श्योर जरूर करना कि आप सारे क्वेश्चंस को प्रैक्टिस जरूर कर रहे हो। And let's begin our session. तो भाई देखिए क्या है आज के इस सेशन में। तो देखो ये मैं आपको बता चुकी हूँ कि 1 मार्कर, 2 मार्कर, 3, 4, 5 मार्कर सारे ही क्वेश्चंस हैं आपके पास। 1 मार्कर के 10 क्वेश्चंस होंगे, 2 मार्कर के पास आपके 6 क्वेश्चंस होंगे, 3 मार्कर के अगेन 6 क्वेश्चंस होंगे, 4 और 5 मार्क्स के 4-4 क्वेश्चंस होंगे। तो ऑल टोटल मिलाकर के आपके पास 30 क्वेश्चंस होंगे अपने मिड टर्म्स के लिए प्रैक्टिस करने के लिए। ठीक है, चलो let's begin our session with the very first question and very first section. तो हमने उल्टे से सेक्शन स्टार्ट किया है, आपके सेक्शन ई से हमने स्टार्ट किया है, जहां पे आपके 5 मार्कर क्वेश्चन होंगे। लेट मी जस्ट ड्रिंक थोड़ा सा जल। Here we go with the very first question ki identify any two parts from this diagram which carry oxygenated and deoxygenated blood. तो अगर हम पूरे एंटायर डायग्राम को लेबल करें तो हमें पता है left side of the heart receives the oxygenated blood, whereas the right side of the heart receives the deoxygenated blood. तो कॉमन सी बात है, ये क्या हो जाएगा आपका लेफ्ट एट्रियम हो जाएगा, ये लेफ्ट वेंट्रिकल हो जाएगी, ये वाला पार्ट आपका पल्मोनरी वेन हो जाएगी, this one is pulmonary artery जो आपके लंग्स तक जाएगी, ये वाली आपकी एओर्टा है, ठीक है, जो आपके पूरे ऑक्सीजनेटेड ब्लड को ट्रांसपोर्ट करेगी। This is right ventricle, this is right atrium. तो भाई दो दो क्वेश्चन, दो दो आंसर लिखने थे हमने, लिख लें भैया, है ना। तो भाई ऑक्सीजनेटेड ब्लड की बात करें, ऑक्सीजनेटेड ब्लड कौन कैरी कर रहा है? लेफ्ट एट्रियम कैरी कर रही है, लेफ्ट वेंट्रिकल कैरी कर रही है, और आपकी कौन कैरी कर रहा है? डी एंड एफ वाला पार्ट जो है आपका ऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी कर रहा है, ठीक है। डीऑक्सीजनेटेड की बात करें तो कौन कौन कैरी कर रहा है? ई वाला पार्ट कैरी कर रहा है, ए वाला पार्ट कैरी कर रहा है, एंड साथ साथ में सी वाला पार्ट भी कैरी कर रहा है। तो दो लिखने हैं आप, मैंने तीन मेंशन कर दिया, आप कोई भी दो लिख सकते हो। Explain the process of double circulation with the help of a flow chart diagram. तो भाई डबल सर्कुलेशन का आपका ये टॉपिक ना काफी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि डायरेक्टली नहीं तो इनडायरेक्टली कभी-कभी एग्जाम में पूछ लिया जाता है, तो ये आपको पढ़ना पड़ेगा अच्छे से।
ठीक है, तो अगर मैं सिंपल सी बात करूं तो आप सब लोगों को पता है कि एक आपका होता है पल्मोनरी सर्कुलेशन डबल सर्कुलेशन में, ठीक है, और एक क्या होता है आपका systemic circulation. One is systemic circulation. Pulmonary circulation का मतलब क्या होता है आपका, जहां पे आपके pulmonary vein, pulmonary artery, lungs included रहती हैं, है ना। सिस्टमिक सर्कुलेशन में आपके बॉडी का सिस्टम इंक्लूडेड होता है और यही दोनों मिलकर के आपका डबल सर्कुलेशन बनाते हैं। डबल सर्कुलेशन क्या होता है, हमारा ब्लड जो होता है वो हमारे हार्ट में से टू टाइम्स पास होता है to complete the one single circulation, है ना। तो भाई अगर हम बात करें पल्मोनरी सर्कुलेशन की तो ये स्टार्ट होता है सबसे पहले आपके राइट वेंट्रिकल से। डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आपके राइट वेंट्रिकल से कहां जाता है, आपकी पल्मोनरी आर्टरी में जाता है, और इसके बाद ये आपका पल्मोनरी आर्टरी से कहां जाता है, लंग्स के अंदर ट्रांसपोर्ट किया जाता है, और लंग्स में से ये ब्लड फिर आपका ऑक्सीजन रिच करवाया जाता है। मतलब जो हमने कार्बन डाइऑक्साइड हम एक्सहेल आउट कर देते हैं और हमने जो इनहेल करी है ऑक्सीजन वो वापस से ब्लड में मिक्स कर दी जाती है। उसके बाद यही आपका ऑक्सीजनेटेड ब्लड कहाँ जाता है, पल्मोनरी वेन में जाता है, एंड पल्मोनरी वेन के बाद ये जाता है आपके लेफ्ट एट्रियम में, और यहाँ पे एंड हो जाता है आपका पल्मोनरी सर्कुलेशन। इसके बाद से आपका सिस्टमिक सर्कुलेशन स्टार्ट होता है। ब्लड आपका कहाँ जाएगा, लेफ्ट एट्रियम से लेफ्ट वेंट्रिकल में जाएगा। लेफ्ट वेंट्रिकल से ये ब्लड कहाँ पे दे दिया जाता है, एओर्टा को पास कर दिया जाता है, ताकि एओर्टा सबसे लार्जेस्ट आर्टरी है, इसे पूरे ब्लड को आपके बॉडी के अंदर सर्कुलेट कर सके। तो ये ब्लड फिर कहाँ जाएगा, आपके बॉडी के सिस्टम में जाएगा, जहां पे हर एक ऑर्गन जो होता है आपका क्या करता है, प्रॉपरली इस ऑक्सीजनेटेड ब्लड को यूटिलाइज करता है, यूज करता है अपने वेरियस प्रोसेसेस के लिए। अब भाई बॉडी में सारा यूज हो गया ऑक्सीजन, जितना कार्बन डाइऑक्साइड बनती है आपकी वो वापस से ब्लड के अंदर मिक्स हो जाती है, और उस कार्बन डाइऑक्साइड रिच ब्लड को कौन लेकर के जाता है, आपकी वेना कावा कलेक्ट करके कहाँ लेकर के जाती है, आपकी राइट एट्रियम के पास। और इस तरीके से आपका यहाँ पे आपका सिस्टमिक सर्कुलेशन एंड हो जाता है, क्योंकि यहाँ पे बॉडी का सिस्टम इन्वॉल्व था, इसीलिए हम इसे सिस्टमिक सर्कुलेशन बोलते हैं। सो, आ गया समझ में कैसे करना है आंसर। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Describe the various process involved in the process of binary fission with the help of a diagram and why do multicellular organism use complex ways of reproduction. तो मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म में इतने कॉम्प्लेक्स तरीके क्यों यूटिलाइज होते हैं रिप्रोडक्शन करने के लिए, एंड साथ साथ में हमें ये बताना है कि बाइनरी फिशन का प्रोसेस कैसे होता है। अगर मैं बात करूं आपकी अमीबा की, तो ये आपका अमीबा है। सबसे पहले अमीबा क्या करता है, ये अपने न्यूक्लियस को डिवाइड करता है। It starts with the nuclear division. ये अपने न्यूक्लियर को डिवाइड करना शुरू कर देता है इस तरीके से, ठीक है।
ये इसने अपना न्यूक्लियर डिवाइड कर दिया। न्यूक्लियर डिवाइड करने के बाद आपका ये जो सेल है, आपका अमीबा जो है, इसके पास दो न्यूक्लियस हो जाते हैं। आफ्टर your nuclear division ये क्या करता है, आपके साइटोप्लाज्म को डिवाइड करना शुरू करता है। It start dividing your cytoplasm इस तरीके से, इस तरीके से ये अपने साइटोप्लाज्म को डिवाइड करना शुरू कर देता है। और जैसे ही उसका साइटोप्लाज्म डिवाइड हो जाता है, आपका एक single parent amoeba, this is what, this is your parent amoeba. ये आपका क्या है, आपका पेरेंट अमीबा है। और ये पेरेंट अमीबा क्या करता है, आपके दो डॉटर अमीबा में, दो डॉटर सेल्स में डिवाइड हो जाता है, दो डॉटर सेल्स में आपका डिवाइड हो जाता है, है ना जी। यही चीज होती है आपकी, हो गई ये चीज कंप्लीट। चलो उसके बाद उसने क्या बोला है, सॉरी रिमोटवा गिर गया हमारा। उसके बाद उसने बोला है आपका कि मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म आपके सेल डिवीजन या फिर रिप्रोडक्शन इतना कॉम्प्लेक्स क्यों करते हैं। देखो हमारे अंदर जो सेल्स हैं वो काफी ऑर्गेनाइज्ड है। कैसे ऑर्गेनाइज्ड हैं? सेल्स आपके ग्रुप मिलाकर के टिश्यूज बनाते हैं, टिश्यूज मिलकर के हमारा ऑर्गन बना रहे होते हैं, ऑर्गन मिलकर के हमारा ऑर्गन सिस्टम बनाते हैं, और ऑर्गन सिस्टम बना करके हमारा ऑर्गेनिज्म हम एक जिंदा पैदा हो जाते हैं। तो हर एक सेल का अपना अपना एक स्पेशलाइज्ड फंक्शन है। हर एक सेल आपका, हर एक सेल के पास अपने वो स्पेशलाइज्ड सेल, स्पेशलाइज्ड चीजें नहीं प्रेजेंट होती हैं, सेल्स नहीं प्रेजेंट होते हैं जो आपकी क्या कर सके, रिप्रोडक्शन कर सके। हमारे अंदर क्या हो रखा है, डिवीजन ऑफ लेबर हो रखा है। तो ये डिवीजन ऑफ लेबर जो होती है आपकी बॉडी के हर एक सेल को अलाउ नहीं करती है कि तुम रिप्रोडक्शन का फंक्शन परफॉर्म करो। अब मैं बोलूं अगर लिवर के सेल्स रिप्रोडक्शन परफॉर्म कर सकते हैं तो क्या ये पॉसिबल है? नहीं पॉसिबल है। लिवर के सेल्स रिप्रोडक्शन नहीं कर सकते हैं, आपके वही सेल्स रिप्रोडक्शन कर सकते हैं which are specialised to do that function. जैसे कि टेस्टीज जो होती है वो आपके स्पर्म के प्रोडक्शन को करती है, स्पर्म भी एक टाइप का आपका सेल ही है। तो ये स्पर्म और ओवम ही आपके स्पेशलाइज्ड होते हैं रिप्रोडक्शन का प्रोसेस परफॉर्म करने के लिए, जो आपस में फ्यूज करके क्या बनाते हैं, जाइगोट की फॉर्मेशन करते हैं during the process of fertilization. तो हमारे अंदर डिवीजन ऑफ लेबर होने की वजह से हर एक सेल रिप्रोडक्शन नहीं कर सकता है। There are certain specialised cells जो आपका यही पर्टिकुलर रिप्रोडक्शन का फंक्शन परफॉर्म करते हैं, इसीलिए हमारे मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म में इतना कॉम्प्लेक्स रिप्रोडक्शन का प्रोसेस देखा जाता है। ठीक है, इजी था बट थोड़ा सा दिमाग लगाने वाला क्वेश्चन था कि थोड़ा सा दिमाग लगा करके हम क्वेश्चन को आंसर करें। ठीक है, nothing else you have to do this. Next, describe the role of prostate gland, seminal vesicle and testes in the human reproductive system. How is the surgical removal of unwanted pregnancies misused? And what is the role of, uh, oral contraceptive pills in pro-, uh, preventing conception? तो देखो भाई, सबसे पहले से स्टार्ट करते हैं। अगर मैं बात करूं आपके प्रोस्टेट ग्लैंड की, If I talk about your prostate gland, तो प्रोस्टेट ग्लैंड ना फ्लूइड सिक्रीट करता है। क्या सिक्रीट करता है? फ्लूइड सिक्रीट करता है। सिमिलरली आपका सेमिनल वेसिकल जो होता है वो भी आपका क्या बनाता है? फ्लूइड सिक्रीशन करता है। और ये दोनों फ्लूइड मिल करके, ये दोनों फ्लूइड मिल करके आपकी जो स्पर्म है, स्पर्म जो होती है मेल्स के अंदर, उसको एक तो न्यूट्रिशन प्रोवाइड करती है, ठीक है, और दूसरा क्या प्रोवाइड करती है, एक एसिड, एक मीडियम प्रोवाइड करती है, फ्लूइड मीडियम प्रोवाइड करती है, ताकि वो आराम से फ्लो होकर के, ताकि वो आराम से फ्लो होकर के बाहर एग्जिट ले सके। मतलब फ्लूइड मीडियम प्रोवाइड करती है स्विम प्रॉपर करने के लिए, और दूसरी चीज उसको न्यूट्रिशन प्रोवाइड करती है ताकि स्पर्म आपका अलाइव रहे, खराब ना हो जाए, ठीक है। उसके बाद अगर मैं बात करूं आपके टेस्टीज की, तो testes are specialised for two things. सबसे पहला तो ये स्पर्म फॉर्मेशन में हेल्प करता है, स्पर्म की फॉर्मेशन में, स्पर्म की प्रोडक्शन में मदद करता है। दूसरा होता है ये टेस्टोस्टेरोन की सिंथेसिस करता है। मैं आप लोगों ने अपने प्यूबर्टी वाले सेक्शन में पढ़ा है कि टेस्टोस्टेरोन जो होता है it is responsible for the male sexual characteristics, secondary sexual characteristics in your males, है ना। जैसे कि बियर्ड्स आना, मुस्टैच आना, उनकी मसल्स ब्रॉड हो जाती हैं, आवाज बदल जाती है, एडम्स एप्पल निकल आते हैं, उनके हाइट इंक्रीज होती है, मसल्स उनकी एनलार्ज होने लगती हैं। तो these are the sexual secondary sexual characteristic, और ये लाने के लिए आपका और कोई नहीं, टेस्टोस्टेरोन ही रिस्पॉन्सिबल होता है जो आपके टेस्टीज प्रोड्यूस करती है, ठीक है। How is the surgical removal of the unwanted pregnancies misused? और यहाँ पे आप लोग दिमाग लगा करके सोच सकते हो, जिस भी पार्टनर को फीमेल चाइल्ड की जरूरत नहीं होती है वो अबॉर्शन का इसी तरीके से surgical removal of unwanted pregnancies का यूज करते हैं अबॉर्शन करवाने के लिए। क्यों? Due to the female child. वो पहले सेक्स चेक कराते हैं कि मेल है कि फीमेल है। If they come to know कि वो फीमेल है तो बच्चा गिराने की बात करते हैं, क्योंकि उनको फीमेल चाइल्ड नहीं चाहिए होती है। तो दिस इज एक्चुअली मिसयूज्ड, जिसकी वजह से the sex determination during pregnancy illegal है, फीमेल फीटसेस को डिस्ट्रॉय कर दिया जाता है। यो
सिक्स दिया है मुझे यार, खाली ही नहीं है।
क्यों? टू?
टू आई डोंट लाइक।
अच्छा
करो।
तू स्टूडियो वन ले लेना, मैं ले लूंगी टू।
वन सेंटर के नाम से पे है।
अच्छा ओके, तो मेरे अच्छा ओके, फोर खाली नहीं होगा, वो सर होंगे शायद। फीमेल फीटसेस को डिक्लाइन करने के लिए, डिस्ट्रॉय करने के लिए ये आपका unwanted pregnancy surgical method use किया जाता है प्रेगनेंसीज को रिमूव करने के लिए, ठीक है। And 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 last procedure में आपका हमने क्या पढ़ना था कि ओरल कंट्रासेप्टिव पिल्स आपके बर्थ कंट्रोल के लिए होती हैं। हमने कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड्स पढ़े थे जिसमें सर्जिकल मेथड थे, बैरियर मेथड थे आपके, और कौन सा मेथड था आपका आईपिल का, आईयूसीडीज का मेथड था। उसमें से ओरल पिल्स वाला जो मेथड होता है ना, जहां पे ओरल पिल आई पिल्स लेती हैं आपकी females, that is the worst worst contraceptive method for the female body. मतलब ये ओरल पिल्स आपके बर्थ मतलब आपकी बॉडी को बहुत डिस्ट्रॉय करती है, फीमेल की बॉडी को बहुत डिस्ट्रॉय करती हैं। प्रेगनेंसी तो प्रिवेंट करती है, साथ साथ में ओव्यूलेशन डिले कर देती हैं, ओव्यूलेशन डिले करती हैं, that means उनके मेंस्ट्रुअल साइकिल में काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्बेंस आ जाता है। And if there is disturbance in the menstrual cycle, वहाँ पे फीमेल्स के हार्मोन गड़बड़ होते हैं, उनके अंदर बहुत सारी चीज़ें चेंज हो जाती हैं, उन्हें पीसीओएस की प्रॉब्लम हो सकती है, ठीक है, पीसीओएस एंड पीसीओडी जैसी प्रॉब्लम्स को फेस करना पड़ता है जो उनके लिए बॉडी के लिए काफ़ी हार्मफुल होती हैं और उनके mental health, emotional health, physical health सबको वो डिस्ट्रॉय कर देती हैं। तो कहीं ना कहीं ओरल पिल्स इसीलिए बहुत ज़्यादा डेंजरस कंसिडर होती हैं फॉर द फीमेल्स जो अनवांटेड प्रेगनेंसीज को रोकना चाहती हैं, ठीक है। चलो moving on to the next question, what is pollination, give it types and state its significance. तो देखो भाई, transfer of pollen grains, transfer of pollen grains from anther to stigma of same और डिफरेंट फ्लावर। आपकी बुक में यही लिखा है, बट डिफरेंट फ्लावर का मीनिंग आप लोग ना गलत समझ लेते हो। डिफरेंट फ्लावर का मतलब ये नहीं है कि रोज और जैस्मिन के बीच में या रोज और मस्टर्ड के फ्लावर के बीच में या सनफ्लावर के बीच में पॉलिनेशन हो रहा है। This is not possible. Different flower का मतलब होता है डिफरेंट प्लांट के ऊपर वो लगे हुए हैं, मतलब एक रोज का प्लांट आपका इधर लगा हुआ है तो दूसरा रोज का प्लांट उधर लगा हुआ है, उन दोनों डिफरेंट डिफरेंट रोज प्लांट्स के बीच के रोजेज में पॉलिनेशन हो रहा है, तो इसको क्रॉस पॉलिनेशन बोलते हैं। ऐसे क्रॉस पॉलिनेशन का मतलब ये नहीं होता कि रोज और सनफ्लावर के बीच में क्रॉस पॉलिनेशन हो रहा है। डिफरेंट फ्लावर का मीनिंग होता है कि रोज का ही फ्लावर है लेकिन वो अलग-अलग पौधों पे, अलग-अलग प्लांट्स के ऊपर लगा हुआ है, that is known as the different flower, ठीक है। इसके दो टाइप क्या होते हैं, ऑब्वियसली एक आपका सेल्फ पॉलिनेशन होता है जिसको मैं क्या बोलती हूँ, सेम फ्लावर, मतलब पॉलिनेशन हो रहा है in between the same flower, एक ही प्लांट के ऊपर एक ही फ्लावर लगा हुआ है आपका, उसके बीच में हो रहा है। और दूसरा होता है आपका क्रॉस पॉलिनेशन जिसमें आपका ट्रांसफर ऑफ पॉलन ग्रेन्स हो रहा होता है from anther to the stigma of the different flower. पौधे पे भी अलग लगा हुए हैं और एक ही पौधे पे एक ऊपर एपिकल पोर्शन पे लगा हुआ है, एक आपके लोअर पोर्शन पे लगा हुआ है, तो दोनों अलग-अलग फूल, मतलब कहने का मतलब दोनों अलग-अलग फूलों के अंदर पॉलिनेशन हो रही है, तो that is self and cross pollination. और भाई आपका यही पॉलिनेशन जो होती है मेनली आपकी क्रॉस पॉलिनेशन, ये प्लांट्स के अंदर वेरिएशंस के लिए काफी इंपॉर्टेंट होती है। वेरिएशंस कब आते हैं, जब दो चीजों, दो डिफरेंट चीजों की मिक्स मैचिंग होती है। तो ऑब्वियस सी बात है, एक प्लांट पे एक फ्लावर लगा हुआ है, उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स अलग होंगी, क्या पता वो फ्लावर आपका बड़ा बड़ा आ रहा हो, लार्ज साइज हो, दूसरे प्लांट के ऊपर जो फ्लावर्स आ रहे हैं वो छोटे-छोटे आ रहे हैं। अब दोनों का वेरिएशंस होगा तो आपको डिफरेंट टाइप के फ्लावर्स मिल सकते हैं जिनमें आपको वो कैरेक्टरिस्टिक्स देखने के लिए मिलेगी जो आपको एक्चुअली में चाहिए। तो वेरिएशंस के लिए काफी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। एंड दूसरी चीज क्या कि अनटिल एंड अनलेस आपके फ्लावर्स में पॉलिनेशन का प्रोसेस नहीं होगा तब तक आप फर्टिलाइजेशन नहीं करवा सकते हो।
ठीक है, फर्टिलाइजेशन नहीं करवा सकते हो। क्यों? क्योंकि पॉलिनेशन में क्या हो रहा है, पॉलन ग्रेन्स जिसके अंदर आपका मेल गैमीट प्रेजेंट होता है वो विंड के थ्रू, वाटर के थ्रू या किसी एनिमल के थ्रू पॉलिनेट होकर के आपके स्टिग्मा के ऊपर आकर के स्टिक करता है और वहीं तो फिर पॉलन ट्यूब की फॉर्मेशन होती है, फिर मेल और फीमेल गैमीट आपस में फ्यूज होते हैं। ठीक है, होते हैं कि नहीं होते? तो अनटिल एंड अनलेस जब तक आपका पॉलिनेशन का प्रोसेस नहीं होगा तब तक फर्टिलाइजेशन का प्रोसेस नहीं हो सकता है फ्लावर्स के अंदर। और पॉलिनेशन का जो प्रोसेस है आपका ये सिर्फ और सिर्फ प्लांट्स में देखने के लिए मिलता है, आपके एनिमल्स में या ह्यूमंस में तो कोई पॉलिनेशन नहीं होता है। तो ये आपका कुछ सिग्निफिकेंस होते हैं आपके पॉलिनेशन के, ठीक है, सिग्निफिकेंट होते हैं, फर्टिलाइजेशन में हेल्प करते हैं, नए तरीके के सीड्स के प्रोडक्शन में हेल्प करते हैं। एंड क्रॉस पॉलिनेशन तो मेनली रिस्पॉन्सिबल होता है वेरिएशंस लेकर के आने का इन योर प्लांट्स, इसीलिए क्रॉस पॉलिनेशन और पॉलिनेशन की सिग्निफिकेंस होती है प्लांट्स के केस में। ठीक है, चलो moving on to the next question. तो भाई अगर मैं बात करूं आपके फोर मार्कर क्वेश्चन की तो कैसे होते हैं? These are your case based questions, these are your case based questions. ठीक है, केस बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं, कैसे होते हैं? फोर मार्कर होते हैं। ठीक है, चलो let's begin with the very first case based question कि what are, uh, what is the target organ your of your adrenaline hormone। तो भाई हम तो भाई कैसे हैं, हम हैं आलसी बच्चे। आलसी बच्चे क्या करते हैं, आपका केस बेस्ड क्वेश्चंस नहीं पढ़ते। देखो आलसी वाली बात नहीं होती है, यहाँ पे आप अपना टाइम सेव कर सकते हो। कैसे कर सकते हो, एक सिंपल सा सजेशन रहेगा। देखो अगर आपने डायरेक्टली क्वेश्चंस पढ़े और आपको आते हैं सारे क्वेश्चंस तो वेल एंड गुड, आप, अ, सॉल्व कर सकते हो। लेकिन अगर आपको ये क्वेश्चंस के आंसर नहीं आते हैं तो एक बार आप लोग अपना एक्टिविटी या फिर ऊपर दिया हुआ पैराग्राफ पढ़ सकते हो, वहां पे कोई ना कोई हिंट जरूर दी होती है जो आपके क्वेश्चन से रिलेटेड होती है। ठीक है, तो अब अगर मैं आपके अकॉर्डिंग टू ncert की बात करूं तो आपकी बुक में हार्ट लिखा हुआ है जिसके ऊपर एड्रिनल ग्लैंड जो होता है एक्ट करता है। हार्ट के ऊपर, ब्लड वेसल्स के ऊपर, स्किन के ऊपर, स्टमक के ऊपर क्या करता है, इन सारे में से, स्किन में से, मसल्स में से और बाकी सारी आर्टरीज में से आपके ब्लड को विड्रॉ करके, ब्लड को वहां से खींच करके क्या करता है, आपके स्केलेटल मसल्स तक लेकर के जाता है। कहां तक लेकर के जाता है, स्केलेटल मसल्स तक लेकर के जाता है, ताकि आप किसी भी इमरजेंसी सिचुएशन में हो तो आप वहां पे अपने स्केलेटल मसल्स का, अ, इस्तेमाल करके जो आपके पैरों में और हाथों में प्रेजेंट होते हैं उनसे आप अपने आप का बचाव कर सकें, क्योंकि in the case of emergency situation ही तो आपका एड्रेनालिन हार्मोन सिक्रीट होता है। Which hormone is released by the thyroid gland? तो कौन सा रिलीज होता है? थायरॉक्सिन। और थायरॉक्सिन क्या करता है, आपके मेटाबॉलिज्म को कंट्रोल करता है, ठीक है, आपके ब्रेन की फंक्शनिंग को भी कहीं ना कहीं कंट्रोल करता है। एंड साथ साथ में ये आपके बोन ऑसिफिकेशन, बोन्स की फॉर्मेशन के लिए भी हेल्पफुल होता है काफी, ठीक है। अरे what is the function of the thyroxine hormone, नीचे दिया हुआ है, मैंने अभी बताया, मेटाबॉलिज्म कंट्रोल करता है, वो चाहे फैट का हो, प्रोटीन का हो, कार्बोहाइड्रेट का हो। बोन के ऑसिफिकेशन में हेल्प करता है, फॉर्मेशन में हेल्प करता है, आपकी ब्रेन की एक्टिविटी को, आपकी ब्रेन की हेल्थ को मेंटेन करके रखता है आपका ये हार्मोन, ठीक है। Name the hormone release by your ovary. तो जिस तरीके से आपकी टेस्टीज जो होती हैं मेल्स में, वो टेस्टोस्टेरोन सिक्रीट करती है, जो कि किसके लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टरिस्टिक्स के लिए। उसी तरीके से ओवरीज जो होती हैं वो दो हार्मोन रिलीज करती हैं, one is progesterone and other one is estrogen. Progesterone and estrogen are the two hormones जो आपकी ओवरीज रिलीज करती हैं, और यही जो होती हैं या तो मेंस्ट्रुअल साइकिल में चेंजेस लेकर के आती हैं, मेंस्ट्रुअल साइकिल के लिए रिस्पॉन्सिबल होती हैं, और दूसरी चीज ये सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टरिस्टिक्स बिल्डअप करती हैं in the body of the females. Females में भी बहुत सारे सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टरिस्टिक्स डेवलप होते हैं जो आपके इन्हीं हार्मोन्स के रिलीज होने की वजह से देखे जाते हैं। ठीक है भाई, इजी था क्वेश्चन, कर लिया हमने। चलो moving on to the next question, pulse rate, pulse rate, चलो हैं, what are pulse rate, blood pressure and why they are important? हैं इंपॉर्टेंट, क्या इंपॉर्टेंट भाई, ये क्वेश्चन गलत है। What, how is pulse rate measured? Okay, what is the significance of high, ये क्वेश्चन गलत है। हाँ ठीक है, थर्ड और सेकंड, थर्ड और ये फर्स्ट वाले क्वेश्चन का ये पार्ट थोड़ा सा गड़बड़ है, है ना। पल्स रेट क्या होती है, हमारा दिल कितनी बार एक मिनट में धड़क रहा है, that is known as the pulse rate. और ब्लड प्रेशर क्या होता है, आपका ब्लड जो होता है जब आर्टरीज के थ्रू फ्लो हो रहा होता है तो कितना अमाउंट ऑफ प्रेशर एक्सर्ट करता है आपकी आर्टरीज के ऊपर। कोई भी चीज अगर फ्लो हो रही है तो वो कहीं ना कहीं प्रेशर एक्सर्ट करती है वॉल्स के ऊपर, है ना। तो आर्टरीज के वॉल्स के ऊपर वो जितना प्रेशर एक्सर्ट करती है that is known as the blood pressure, ठीक है। और उसको, अ, उसका नॉर्मल वैल्यू क्या होता है, 120 by 80 M M H G. What is the significance of high pulse rate, ये क्वेश्चन गलत है आप लोगों का। पल्स रेट कैसे मेजर करते हैं हम लोग, वो आप लोग एक मिनट के अंदर खुद की फिंगर का यूज करके कर सकते हो। And what is blood pressure, अभी बताया मैंने, और कैसे मेजर करते हैं हम लोग, स्फिंगोमैनोमीटर के थ्रू। स्फिंगोमैनोमीटर के थ्रू हम उसको क्या कर सकते हैं, मेजर कर सकते हैं। और अगर आपकी पल्स रेट हाई है तो it means आपको कहीं ना कहीं स्ट्रेस हो रहा है, एंजाइटी हो रही है, डर लग रहा है, या डिहाइड्रेशन का प्रॉब्लम है, या आपने कुछ ठीक से खाना नहीं खाया है, या आप एनीमिक हो। एनीमिक का मतलब आपके अंदर हीमोग्लोबिन की कमी है, ठीक है। और स्फिंगोमैनोमीटर के थ्रू हम क्या कर सकते हैं, ब्लड प्रेशर को मेजर कर सकते हैं, जो कि अमाउंट ऑफ प्रेशर होता है ब्लड आपका एक्सर्ट करता है on the walls of your arteries, ठीक है। चलो next question, what are the male reproductive parts of the flower? Stamen कहते हैं उसको, स्टेमन कहते हैं कि नहीं कहते हैं? और स्टेमन के दो पार्ट्स होते हैं, एक होता है एंथर और एक होता है आपका फिलामेंट। तो पॉलन ग्रेन्स किसके अंदर बनते हैं? पॉलन ग्रेन्स जो होते हैं वो आपके एंथर के अंदर बनते हैं, और इन्हीं पॉलन ग्रेन्स के अंदर क्या प्रेजेंट होता है, मेल गैमीट प्रेजेंट होता है, ठीक है जी।
याद रखना। What are the different parts of pistil? Pistil किसे बोलते हैं? फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट को बोलते हैं, जिसको हम कार्पेल भी बोल सकते हैं। तीन पार्ट्स होते हैं, ठीक है। स्टिग्मा होता है जिसके ऊपर आकर के आपका पॉलन ग्रेन स्टिक करता है। दूसरा आपका स्टाइल होता है जिसके थ्रू आपकी पॉलन ट्यूब ग्रो होती है, और ओवरी होती है जिसके अंदर ओव्यूल की प्रेजेंस होती है, और क्या प्रेजेंट होता है? एग सेल प्रेजेंट होता है। यही एग सेल के साथ आपका मेल गैमीट फ्यूज होकर के क्या बनाता है? ओवरी आपकी फ्रूट में कन्वर्ट हो जाती है, ओव्यूल आपके सीड में कन्वर्ट हो जाते हैं। What is pollination? अभी थोड़ी देर पहले ही मैंने बताया था, transfer of pollen grains from anther to stigma of same और डिफरेंट फ्लावर, ठीक है, ऑफ सेम और different flower. Where does the fertilization occur in flowers? Fertilization का जो प्रोसेस होता है कहाँ पे होता है? ऑब्वियसली ओव्यूल के अंदर होगा, ओवरी के अंदर होगा। क्यों? क्योंकि ओव्यूल के अंदर ही तो आपका भाई एग सेल की प्रेजेंस होती है, और जब एग सेल आपके मेल गैमीट के साथ फ्यूज होते हैं तभी तो सीड और फ्रूट की फॉर्मेशन होती है, फर्टिलाइजेशन होती है, एम्ब्रियो की फॉर्मेशन होती है। तो क्या हो गया? फर्टिलाइजेशन कहाँ पे हो गया? आपके ओव्यूल के अंदर हो गया, ठीक है, फ्लावर्स में। Fertilization takes place inside the ovule. Okay जी, चलो moving on to the next question. Which of the following does not exhibit phagocytic activity? तो यहाँ पे वो आपके व्हाइट ब्लड सेल्स की बात कर रहा है। फैगोसिटिक एक्टिविटी का मतलब होता है किसी चीज को एनगल्फ कर लेना, ठीक है, जैसे अमीबा आपका खाना एनगल्फ करता है, उसी तरीके से आपका व्हाइट ब्लड सेल्स जो होते हैं, कोई भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म अगर आपकी बॉडी में एंटर करता है तो उसको क्या कर लेता है? एनगल्फ कर लेता है, और आफ्टर एनगल्फिंग वो क्या करता है? उसको डिस्ट्रॉय कर देता है। That is known as the phagocytic activity. और वो कौन एग्जिबिट करता है? आपके WBCs, white blood cells. Amount of a blood corpuscles, corpuscles का मतलब होता है ब्लड के cells, is changed in dengue fever. One of the most common symptom observed in people infested with dengue fever is उनकी प्लेटलेट्स डिक्रीज हो जाती हैं, ठीक है, क्या डिक्रीज हो जाती हैं? उनकी प्लेटलेट डिक्रीज हो जाती हैं। Why are WBCs called the soldier of the body? तो अभी मैंने जस्ट आपको बताया डब्ल्यूबीसी का काम क्या होता है, आपको इम्यूनिटी प्रोवाइड करने का। They provide you immunity. Immunity provide कर रहे होते हैं, that means क्या कर रहे होते हैं, वो आपके माइक्रो ऑर्गेनिज्म को एनगल्फ करते हैं और उन्हें डिस्ट्रॉय कर देते हैं। इसी को ही हम क्या बोलते हैं, फैगोसिटिक एक्टिविटी बोलते हैं। और इसी एक्टिविटी की वजह से उन्हें हम सोल्जर्स ऑफ द बॉडी बोलते हैं, क्योंकि वो हमें कहीं ना कहीं इम्यूनिटी और प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर रहे हैं। Next, name the blood cells whose reduction in number can cause the clotting disorder leading to excessive loss of blood from the body. तो बॉडी में आपका ब्लड क्लॉटिंग का काम कौन करवाता है? आपके थ्रोम्बोसाइट्स करवाते हैं। कौन करवाते हैं? थ्रोम्बोसाइट्स करवाते हैं, that is your platelets करवाते हैं।
प्लेटलेट्स करवाते हैं। तो वही रिस्पॉन्सिबल होते हैं क्लॉटिंग के लिए, ब्लड क्लॉटिंग के लिए। अगर वो कम हो जाएंगे तो आपको डिसऑर्डर हो जाएगा। What are the correct features of lymph? Lymph क्या होती है? It is the colourless fluid, ठीक है, जिसके अंदर कुछ बहुत अमाउंट ऑफ प्रोटीन, डब्ल्यूबीसीज की प्रेजेंस होती है और ये क्या करते हैं, फैट के एब्जॉर्प्शन में हेल्प करते हैं। एक्स्ट्रा फ्लूइड जो आपका प्रेजेंट होता है लीक हो जाता है आपके ब्लड वेसल्स में से, उसको कलेक्ट करके कहाँ वापस से आपकी वेन्स के अंदर ड्रेन कर देते हैं ताकि जो भी अमाउंट लीक हुआ है वो आपके वापस से ब्लड तक पहुंच जाए, ठीक है। यही आपका फंक्शन होता है लिम्फ का। अब आप लोगों के लिए एक ही इंफॉर्मेशन रहेगी मेरे पास कि अगर किसी ने भी अभी तक Midterm की टेस्ट सीरीज नहीं परचेज करी है, परचेज क्यों बोल रही हूँ भाई, ये तो फ्री की है। देखो तुम लोगों के सेशन के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ना एक लिंक अवेलेबल है, इस तरीके से तुम्हारा सेशन चल रहा होगा, उसी सेशन के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखो लिखा हुआ है download class 10 midterm free resources. इस लिंक पे अगर तुम लोग क्लिक करोगे, अगर तुमने इसी लिंक पे क्लिक किया, जस्ट अ सेकेंड दिखाती हूँ, ठीक है, अगर मैं दिखाऊं कि ये मेरा एक सेशन है, ठीक है, इसी सेशन के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखो, इसी सेशन के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में विजिट करोगे तो आपको एक लिंक दिखेगी, download class 10 midterm free resources. इस लिंक पे क्लिक करना और आपकी एक पीडीएफ ओपन हो जाएगी। ये पीडीएफ में आपके Midterm की टेस्ट पेपर्स अवेलेबल हैं जो कि बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट हैं। पता है आपको, पांच पांच टेस्ट पेपर अवेलेबल है, इंग्लिश के, साइंस के, एसएसटी के और मैथ्स के। ये सारे क्वेश्चन पेपर आप फ्री ऑफ कॉस्ट डाउनलोड कर सकते हो। इवन इनके आंसर्स भी अवेलेबल है। ये देखो इंग्लिश का भी टेस्ट पेपर अवेलेबल है, इवन इसके साथ साथ इनके आंसर्स भी अवेलेबल हैं। तो आप ये फ्री ऑफ कॉस्ट प्रैक्टिस कर सकते हो, आपके Midterms के लिए काफी हेल्पफुल है। साथ साथ में आपको प्री बोर्ड्स और बोर्ड्स में भी हेल्प करेगा, क्योंकि जितने अमाउंट ऑफ क्वेश्चंस आप प्रैक्टिस करोगे आपका फायदा उतना ही ज्यादा होगा, ठीक है। तो इसीलिए मेक श्योर जरूर करना कि आप इसे डाउनलोड करना ना भूले, ठीक है। चलो let's moving on to the next question, three marker question. अब मैं आप लोगों को एक बात बता दूं, आपके सेक्शन सी के होंगे थ्री मार्कर के क्वेश्चन, ठीक है, और सबसे ज्यादा ट्रिकी क्वेश्चन जो होंगे आपको यही मिलेंगे। सबसे ज्यादा ट्रिकी क्वेश्चन आपको सेक्शन सी में और बी में, मतलब थ्री और टू मार्कर में क्वेश्चंस की हेरा फेरी बहुत ज्यादा होती है। तो इसीलिए इन क्वेश्चंस को अच्छे से पढ़ना मत भूलना, या फिर क्वेश्चंस को कॉम्पिटेंसी लेवल से देखना मत भूलना, अच्छे से प्रैक्टिस करना। Mention about the four events that occur during the binary fission in amoeba. ये क्वेश्चन आप लोगों का फ्रीक्वेंटली पूछा जाता है। तो अगर मैं सबसे पहले बात करूं तो आप लोगों को पता है सबसे पहला ये जो है अमीबा का पेरेंट सेल है। ये क्या होता है? ये अमीबा का पेरेंट सेल होता है। यही पेरेंट सेल सबसे पहले क्या करता है? आपका न्यूक्लियर डिवीजन करता है। क्या करता है? सबसे पहले अपना न्यूक्लियर डिवाइड करता है।
कैसे डिवाइड करेगा? इस तरीके से अमीबा होगा और इसका न्यूक्लियस इस तरीके से धीरे धीरे करके डिवाइड होने लग जाएगा, जिसको हम क्या बोलते हैं? कैरियोकाइनेसिस बोलते हैं। क्या बोलते हैं? कैरियोकाइनेसिस। अब once the nucleus is divided, इसका साइटोप्लाज्म डिवाइड होना शुरू करता है, ठीक है। क्या करता है? साइटोप्लाज्म डिवाइड होना शुरू करता है इस तरीके से आपका, ठीक है। ये आपके दो न्यूक्लियस हो गए इसके अंदर, धीरे धीरे करके यहाँ से साइटोप्लाज्म डिवाइड हुआ और आपके दो डॉटर न्यूक्लियाई बन जाते हैं, दो डॉटर सेल्स बन जाते हैं अमीबा के लास्ट में। तो इस तरीके से एंटायर बाइनरी फिजन का इवेंट आपके अमीबा में देखने के लिए मिलता है। इवन आपके मल्टीपल फिजन से भी क्वेश्चन आ चुका है, मल्टीपल फिजन से भी क्वेश्चन आ चुका है कि आपके कौन-कौन से ऑर्गेनिज्म होते हैं जो मल्टीपल फिजन करते हैं। तो वहां पे amoeba is also the answer और Plasmodium is also the answer. But amoeba जो होता है जनरली नहीं करता है। अमीबा के केस में सिर्फ अनफेवरेबल कंडीशन में मल्टीपल फिजन होती है। अनफेवरेबल कंडीशन का मतलब कि अगर उसको प्रॉपरली खाना नहीं मिल रहा है उस केस में ये मल्टीपल, मल्टीपल फिजन करके अपने न्यूक्लियस को एक्सटेंसिवली डिवाइड कर देता है, अपने सराउंडिंग में एक सिस्ट वॉल को बना लेता है, ठीक है। चलो moving on to the next question, list three differences between arteries and veins, and this is your boards का क्वेश्चन। बोर्ड्स के एग्जाम में ये टू मार्कर में पूछा गया था, दिया यहाँ पे थ्री मार्कर का है बट वहां पे टू मार्कर में ये पर्टिकुलर क्वेश्चन पूछा गया है। तो चलो let's start with difference. And difference है तो आपको कैसे बनाना है, उसे टैबुलेट फॉर्मेट में ही बनाना है। सबसे पहले बात करूं तो कैसी होती हैं, they are thick walled. Thick walled क्यों होती हैं? क्योंकि यहाँ पे ब्लड का प्रेशर जो होता है, blood flows with high pressure, flows with high pressure, बहुत ही हाई प्रेशर के साथ ब्लड यहाँ पे फ्लो करता है। And it usually carries deoxygenated blood, usually carry, sorry deoxygenated बोल रही हूँ, oxygenated blood except the pulmonary artery, except pulmonary artery आपका ये क्या कैरी करती हैं, ऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी करती हैं। वेन्स की बात करें तो वेन्स इसका जस्ट अपोजिट होती हैं, थिन वॉल्स होती हैं क्योंकि ब्लड का प्रेशर इतना ज्यादा हाई नहीं होता है, blood flows with low pressure, but blood but बोल रही हूँ, blood flows with low pressure, low pressure के साथ ब्लड फ्लो होता है तो इसीलिए थिन वॉल्स की प्रेजेंस होती है। थिन वॉल, अ, ब्लड बहुत ही कम प्रेशर के साथ फ्लो होता है तो उसके बैक फ्लो होने के चांसेस भी ज्यादा होते हैं, तो इनमें वॉल्व्स की प्रेजेंस भी देखी जाती है। वॉल्व्स आपकी आर्टरीज में नहीं होती हैं, ठीक है। और दूसरी चीज, ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करती है आपकी एक्सेप्ट द पल्मोनरी वेन। देखो एक्सेप्शंस याद रखने हैं, एक्सेप्शंस के ऊपर आपके बोर्ड्स के एग्जाम में क्वेश्चन आ सकते हैं, इवन मिड टर्म्स में भी आ सकते हैं। तो इस तरीके से आपको टैबुलेट फॉर्मेट में अपना आंसर लिखना है, याद रखना ये चीज, ठीक है। चलो मूविंग, देखो इस तरीके से लिखा हुआ है, एक बार रीड कर लो, तब तक हम जरा पानी पी लेते हैं।
ये वाले डिफरेंस भी आप लिख सकते हो, तीन पूछे थे मैंने तीन लिख दिए। Carry blood away from the heart, ये तो हमें पता है, और वेन्स क्या करती हैं, टूवर्ड्स द ब्लड को लेकर के आती हैं। आउटर कोट थिन होता है बट इनर कोट इनका थिक होता है। ये आपका बाहर से थिक होती है, अंदर से थिन होती है। ल्यूमेन स्मॉल होता है, उसका लार्ज होता है। ऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करती है एक्सेप्ट पल्मोनरी आर्टरी, वो deoxygenated blood except pulmonary vein. Pressure बहुत हाई होता है, वहां पे प्रेशर लो होता है, ठीक है। चलो Moving on to the next question, mention any one point of difference between pepsin and trypsin. तो भाई पेप्सिन कहाँ पे रिलीज होता है? Pepsin is released in your stomach. और स्टमक में कैसा मीडियम होता है? एसिडिक मीडियम होता है। स्टमक में कैसा मीडियम होता है? एसिडिक मीडियम होता है। तो पेप्सिन हमेशा कौन से मीडियम में एक्टिवेट होता है? कौन से मीडियम में एक्टिवेट होता है? जब आपके पास एसिडिक मीडियम प्रेजेंट होगा, हाइड्रोक्लोरिक एसिड की प्रेजेंस होगी, तभी आपका पेप्सिन एक्टिवेट होगा। जबकि अगर मैं बात करूं आपके ट्रिप्सिन की, डाइजेशन ये भी प्रोटीन का करता है, लेकिन कौन सिक्रीट करता है? आपका पेनक्रियास सिक्रीट करती है। और ये किस मीडियम में एक्टिवेट होता है? एल्कलाइन मीडियम में ही एक्टिवेट होता है। It activates in alkaline medium only, ठीक है। यहाँ पे कौन सा मीडियम था? एसिडिक मीडियम था। ट्रिप्सिन के लिए कौन सा मीडियम चाहिए था? एल्कलाइन मीडियम चाहिए था। तो यही आपका मेजर डिफरेंस होता है। एक डिफरेंस और होता है, वो उनके स्ट्रक्चर में डिफरेंस होता है, अदरवाइज और एज सच कोई डिफरेंस नहीं होता। दोनों ही प्रोटीन की डाइजेशन करते हैं, बस एक एल्कलाइन मीडियम में एक्टिवेट होता है, एक आपका एसिडिक मीडियम में एक्टिवेट होता है, ठीक है। चलो Moving on to the next question, explain the process of aerobic respiration in mitochondria and anaerobic respiration in yeast and muscle cell with the help of word equation. तो हमने क्या पढ़ा था भाई? सबसे पहले तो हमारा खाना डाइजेस्ट होकर के कार्बोहाइड्रेट ग्लूकोज में कन्वर्ट हो जाते हैं। यही ग्लूकोज को हम किस में कन्वर्ट करते हैं? पायरुवेट में कन्वर्ट करते हैं। और ये प्रोसेस आपको पता है कहाँ पे होता है? This process occurs in your cytoplasm. This process occurs in your cytoplasm, जहां पे आपका ग्लूकोज पायरुवेट में कन्वर्ट होता है। अब ये पायरुवेट ना तीन तरीके से ब्रेक डाउन होता है। पहला तो ये ब्रेक डाउन होता है एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन में। एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन में ये किसमें होता है? यीस्ट के अंदर होता है। क्या बनता है आपका? एथेनॉल, जो कि एक अल्कोहल है। कार्बन डाइऑक्साइड की फॉर्मेशन होती है और साथ साथ में दो एटीपी रिलीज होते हैं। कितने एटीपी? सिर्फ दो एटीपी रिलीज होते हैं, ये आपको याद रखना पड़ेगा, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं हम आपके मसल सेल्स के अंदर। मसल सेल्स के अंदर मसल सेल्स में क्या होता है, लैक ऑफ ऑक्सीजन होती है, ऑक्सीजन की प्रेजेंस कम होती है। लैक ऑफ ऑक्सीजन में ये क्या बनाता है, लैक्टिक एसिड की फॉर्मेशन करता है एंड साथ साथ में एनर्जी प्रोड्यूस करता है, दैट इज 2 एटीपी। 2 एटीपी की प्रेजेंस होती है, सिर्फ 2 एटीपी बनाता है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट अगर मैं बात करूं तो ये आ जाता है आपका एरोबिक रेस्पिरेशन, जो आपके माइटोकॉन्ड्रिया में होता है आपका, और यहाँ पे ऑक्सीजन की प्रेजेंस होती है। क्या होती है? प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन होती है। क्या बनता है आपका? पहले कार्बन डाइऑक्साइड बनता है, वाटर बनता है, और कितने एटीपी रिलीज होते हैं? 38 एटीपी रिलीज होते हैं। तो मैक्सिमम अमाउंट ऑफ एनर्जी जो होती है सिर्फ और सिर्फ एरोबिक रेस्पिरेशन में प्रोड्यूस होती है। तो ये चीज याद रखनी है, क्योंकि कभी-कभी एरोबिक एंड एनारोबिक रेस्पिरेशन में डिफरेंस भी पूछ लिया जाता है। ये क्वेश्चन तो बहुत कॉमन है, रेस्पिरेशन प्रोसेस से ये क्वेश्चन तो जरूर आएगा। अगर मैं बात करूं ब्रीदिंग प्रोसेस की, ब्रीदिंग वाला जो पूरा प्रोसेस है वहां से ना एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चंस आते हैं, तो उसको डिटेल में अगर नहीं भी पढ़ोगे तब भी चल जाएगा, बट पढ़ लेना इन केस अगर आपको लगता है डर कि आप नहीं लिख पाओगे आंसर, ठीक है। चलो यही बता दिया था मैंने आप लोगों को, ये एरोबिक एंड एनारोबिक रेस्पिरेशन था। Now give an example of a flower which contains both stamen and carpel. तो ये क्या है आपके, स्टेमन हो गया आपका मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट, कार्पल क्या हो गया फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट। और ऐसे फ्लावर को हम क्या बोलते हैं, बायसेक्सुअल फ्लावर्स बोलते हैं, जिसमें मेल पार्ट भी प्रेजेंट होता है एंड साथ साथ में फीमेल पार्ट भी प्रेजेंट होता है। जैसे कि हो गया आपका हिबिस्कस। हिबिस्कस आपका एक ऐसा फ्लावर है जिसके अंदर मेल पार्ट स्टेमन भी प्रेजेंट होता है और कार्पल भी प्रेजेंट होता है। उसकी तरीके से मस्टर्ड भी होता है, रोजेस भी होते हैं, जहां पे आपके, अ, स्टेमन भी प्रेजेंट होते हैं और पिस्टल भी प्रेजेंट होते हैं। तो इन टाइप के फ्लावर्स में ना सेल्फ पॉलिनेशन बहुत कॉमन होती है, लेकिन क्रॉस पॉलिनेशन भी हो जाती है, मेनली सेल्फ पॉलिनेशन होती है, ठीक है। चलो moving on to the next question, label the parts of human brain and mention their function. तो यहाँ पे ना डायग्राम मिसिंग है, बट आपको डायग्राम दिया जाएगा, फिर वो आपको कहेंगे कि उनके पार्ट्स को लेबल करो और उनके फंक्शन लिखो। हम स्टार्ट करते हैं सबसे पहले आपके फोर ब्रेन के साथ, ठीक है। हम स्टार्ट करते हैं सबसे पहले आपके फोर ब्रेन के साथ। फोर ब्रेन का सबसे पहला पार्ट हमने क्या पढ़ा था, cerebrum, which is responsible for thinking, memory, intelligence, even आपके विजुअल एक्टिविटीज को भी कंट्रोल करता है, ठीक है। किसको एक्टिविटी कंट्रोल करता है, विजुअल एक्टिविटी को, ठीक है। तो ये सारे क्या हो गए आपके सेरिब्रम के फंक्शन हो गए। नेक्स्ट बात करते हैं हम आपके थैलेमस की। तो थैलेमस जो होता है वो आपके सेंसरी एंड मोटर न्यूरॉन्स को कंट्रोल करता है। It controls your sensory and motor neurons, ठीक है। उसके बाद लास्ट पार्ट की बात करें तो वो आ जाता है आपका हाइपोथैलेमस। हाइपोथैलेमस आपका इंपॉर्टेंट पार्ट है, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये आपके इमोशंस को भी कंट्रोल करता है, आपके बिहेवियर को भी कंट्रोल करता है, ठीक है, आपकी भूख को, थ्रस्ट को, हंगर को, इवन आपके बॉडी के टेम्परेचर को भी रेगुलेट करता है। It also regulates your body temperature, ठीक है। आपका बॉडी टेम्परेचर नॉर्मल रहे, 37 डिग्री सेल्सियस रहे, ये इसी का ही काम होता है चेक करने का, ठीक है। उसके बाद अगर हम नेक्स्ट बात करें तो आपको पता ही है मिड ब्रेन होता है। मिड ब्रेन का एज सच कोई फंक्शन नहीं होता, उसका फंक्शन होता है कि वो आपके फोर ब्रेन को और हाइंड ब्रेन को कनेक्ट करता है, ठीक है। और आपकी ncert की बुक में एक और लाइन लिखी हुई है कि रिफ्लेक्स एक्शन को भी मिड ब्रेन कंट्रोल करता है, मतलब पूरी तरीके से कंट्रोल नहीं करता है, बस इतना कंट्रोल करता है कि जैसे आपने सबसे पहली बार अपनी लाइफ में सबसे पहली बार जब आपने गर्म कप को छुआ होगा तो आपको पता नहीं था कि गर्म से आपका हाथ जल जाएगा, तब उस टाइम पे आपने क्या किया, हाथ पीछे कर लिया। उसके बाद आपको एक मेमोरी बन गई, आपके दिमाग में एक मेमोरी बन गई कि अगर मैं अपने गर्म कप को छूऊँगी तो मेरा हाथ जल सकता है। तो ये मेमोरी किसने बिल्ड करवाई? मेमोरी यहाँ पे ब्रेन ने बिल्ड करवाई। एक्शन भले स्पाइनल कॉर्ड कंट्रोल कर रहा हो, बट आपके रिफ्लेक्स एक्शन की जो मेमोरी होती है वो कौन डेवलप करवाता है? आपका ब्रेन ही डेवलप करवाता है। तो यहाँ पे थोड़ा बहुत सा पार्ट आपका ब्रेन का हो जाता है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट आते हैं हम आपके हाइंड ब्रेन पे। हाइंड ब्रेन के भी अगेन तीन पार्ट्स होते हैं। सबसे पहला पार्ट होता है आपका सेरिबेलम। ये आपका क्या करता है, बॉडी के पोस्चर को एंड बैलेंस को मेंटेन करता है, आपके बॉडी के पोस्चर को एंड बैलेंस को मेंटेन करता है। सेकंड आपका आता है पॉन्स या फिर मेडुला ऑब्लोंगेटा भी कर सकते हो आप। ये आपकी स्लीप साइकिल को कंट्रोल करता है और आपकी ब्रीदिंग या फिर रेस्पिरेशन को कंट्रोल करता है, ठीक है। थर्ड आ जाते हैं हम मेडुला ऑब्लोंगेटा पे। मेडुला ऑब्लोंगेटा आपका काफी इंपॉर्टेंट पार्ट है क्योंकि ये आपके सारे इनवॉलेंट्री एक्शंस को कंट्रोल करता है। ऐसे इनवॉलेंट्री एक्शंस जो आपके कंट्रोल में नहीं होते हैं उनको कंट्रोल करने का काम कौन करता है? मेडुला ऑब्लोंगेटा करता है। जैसे कि दिल के धड़कने का काम, स्टमक का काम, स्मॉल इंटेस्टाइन का काम, जो पेरिस्टालसिस मूवमेंट हो रही है डाइजेशन के टाइम पे, हमारे लंग्स रेस्पिरे ब्रीदिंग में मदद कर रहे हैं, स्टमक हमारा डाइजेशन कर रहा है, स्मॉल इंटेस्टाइन हमारा डाइजेशन कर रहा है, ये सब कंट्रोल करने का काम कौन करता है? आपका मेडुला ऑब्लोंगेटा करता है। तो ये चीज आप लोगों को याद रखनी है, ठीक है। चलो हो हो टू मार्कर अगेन मैंने आप लोगों को यही बोला था, टू मार्कर क्वेश्चंस ट्रिकी रहेंगे एंड ये कौन से सेक्शन से रहेंगे? सेक्शन बी से रहेंगे आपके टू मार्कर के क्वेश्चन, ठीक है। जरा सा पानी पी लिया जाए। चलो, If you find a coliform bacteria in a sample of water collected from a river, what would you conclude? Give reason for such kind of water pollution. ये तो एनवायरनमेंट का, आर एनवायरनमेंट का क्वेश्चन हो गया, लेकिन फिर भी मैं बता देती हूँ। कॉलीफॉर्म बैक्टीरिया जो होते हैं ना आपके, कॉलीफॉर्म बैक्टीरिया जो होते हैं ये एक्चुअली में आपके स्मॉल इंटेस्टाइन में प्रेजेंट होते हैं। कॉलीफॉर्म बैक्टीरिया आपके बहुत ही कम अमाउंट में स्मॉल इंटेस्टाइन में प्रेजेंट होते हैं, जिनको हम साइंटिफिक लैंग्वेज में ई कोलाई बोलते हैं। ई कोलाई वो बैक्टीरिया होते हैं जो आपके स्मॉल इंटेस्टाइन में प्रेजेंट होते हैं, इस्चेरिचिया कोलाई बोला जाता है उन्हें। ये ई कोलाई जो होते हैं अगर आपके, अ, पानी के अंदर दिखने लगे, that means वो पानी कंटेमिनेटेड है। किसकी वजह से? फीसेस की वजह से। फीसेस की वजह से, वो एनिमल फीसेस हो, ह्यूमन फीसेस हो या सीवेज वेस्ट हो, अगर सीवेज वेस्ट आपका वही आपके पानी के अंदर डंप किया जा रहा है, that means वो पानी ई कोलाई से जरूर पॉल्यूटेड होगा, क्योंकि वाइल डूइंग द फीसेस आपके ये ई कोलाई बैक्टीरिया बाहर जरूर आते हैं, आपके बॉडी के माइनर अमाउंट में आते हैं लेकिन आते जरूर हैं। इन्हीं के कंटेमिनेशन की वजह से हम कह सकते हैं कि वाटर पॉल्यूटेड आपका, क्योंकि उसके अंदर क्या डाला गया है, सीवेज वाटर डाला गया है। और सीवेज वाटर में आपको पता ही है क्या होती है, ह्यूमन फीसेस होती हैं। जितना गंदा सा गंदा सामान होता है वो सब आपके सीवेज डिस्पोज में प्रेजेंट होता है, सीवेज वाली वेस्ट में प्रेजेंट होता है। ठीक है, चलो explain the ways in which glucose is broken down in the absence of oxygen. Absence of oxygen वाला क्या कौन सा पोर्शन था आपका? एनारोबिक रेस्पिरेशन था। एनारोबिक रेस्पिरेशन दो जगह पे होता है। सबसे पहले तो हम यही लिखेंगे कि glucose is converted into pyruvate, है ना, glucose is converted into pyruvate. और ये प्रोसेस कहाँ पे होता है? आपके साइटोप्लाज्म में होता है। मैं हर बार आपका साइटोप्लाज्म इसीलिए बता रही हूँ क्योंकि इनकी लोकेशन के ऊपर क्वेश्चन आता है। ठीक है, अब ये पायरुवेट आपका दो तरीके से टूटता है। ठीक है, एक तो आपका कंप्लीट एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन में, कंप्लीट एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन में यीस्ट में होता है और यीस्ट के साइटोप्लाज्म में होता है। किसमें होता है? यीस्ट के साइटोप्लाज्म में होता है। क्या बनता है आपका? एक तो एथेनॉल की फॉर्मेशन होती है जो कि अल्कोहल होता है, दूसरा बनता है कार्बन डाइऑक्साइड, और इसी के साथ में एटीपी रिलीज होती है, that is the energy release होती है। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं हम आपके मसल सेल्स की, क्योंकि मसल सेल्स में भी आपका एरोबिक रेस्पिरेशन, एनारोबिक रेस्पिरेशन होता है, बट लैक ऑफ ऑक्सीजन में। ये आपका स्पेशल केस है। ह्यूमंस में सिर्फ और सिर्फ एरोबिक रेस्पिरेशन होता है, लेकिन जब आप बहुत ज्यादा हैवी एक्सरसाइज कर लेते हो तब एकदम से सांस क्यों फूलने लगती है? क्यों? क्योंकि ऑक्सीजन की बॉडी में हमारे अंदर कमी होने लगती है। ऑक्सीजन जितनी भी प्रेजेंट थी वो सब बहुत जल्दी जल्दी हमारे सेल्स यूज करते हैं ताकि वो ज्यादा से ज्यादा एनर्जी बना सके। तो जब आप हैवी एक्सरसाइज करते हो उन केसेस में ये मसल सेल्स में लैक ऑफ ऑक्सीजन की प्रेजेंस में क्या बनता है, एक तो लैक्टिक एसिड की फॉर्मेशन होती है और इसी के साथ साथ आपकी कितनी एनर्जी रिलीज होती है, सिर्फ दो एटीपी। देख रहे हो, सिर्फ दो एटीपी रिलीज हो रहा है। इसी वजह से हम जब हैवी एक्सरसाइज कर रहे होते हैं तो हमें क्या होता है, एक तो पेन होता है यही लैक्टिक एसिड की वजह से, और दूसरा क्या होता है, हमारे को एनर्जी भी लो लगती है क्योंकि एनर्जी हमारी बॉडी ज्यादा बना ही नहीं पा रही है। तो these are the two cases जो आपको एनारोबिक रेस्पिरेशन में देखने के लिए मिलेंगे। Now, moving on to the next question, both overproduction and underproduction of growth hormone leads to the disorder in our human body.
तो भाई ओवर प्रोडक्शन का मतलब ज्यादा प्रोडक्शन हो रहा है, ठीक है, किसका? ग्रोथ हार्मोन का। कौन प्रोड्यूस करता है आपका? पिट्यूटरी ग्लैंड प्रोड्यूस करती है। ग्रोथ हार्मोन कौन प्रोड्यूस करता है? Pituitary gland. तो अगर आपकी बॉडी में जितना आपको ग्रोथ हार्मोन चाहिए उससे ज्यादा अमाउंट प्रोड्यूस होने लगता है तो आपको एक डिसीज हो सकती है जिसको हम कहते हैं गिंगैटिज्म। गिंगैटिज्म मतलब आप इतने लंबे हो जाओगे, जाइंट जैसे लंबे हो जाओगे, जितनी नॉर्मल ह्यूमंस की हाइट होनी चाहिए उससे कई ज्यादा आप लंबे दिखने लगोगे। क्यों? क्योंकि आपके बॉडी के अंदर ये ग्रोथ हार्मोन की ओवर प्रोडक्शन हो चुकी है, जो कि एक डिसीज्ड केस है। और अगर आपका ग्रोथ हार्मोन अंडर प्रोडक्शन है, ज्यादा प्रोडक्शन नहीं कर रहा है, मतलब जितना नॉर्मल वैल्यू होनी चाहिए उतना नहीं कर रहा है, तो आपको ड्वार्फिज्म, बोने हो जाएँगे आप, क्या हो जाएँगे? और ये सारे केसेस जो होते हैं बचपन में, चाइल्डहुड में देखे जाते हैं, ठीक है, कि चाइल्डहुड में ही उसका ग्रोथ हार्मोन इतना हाइपर एक्टिव हो गया कि उसने इतना सारा ग्रोथ हार्मोन बना लिया कि वो छह, सात या दस साल की के, अ, अ, एज में ही सात से आठ फुट लंबा हो गया। इतना लंबा इंसान नॉर्मली नहीं होता है, वो भी दस साल की उम्र में, ठीक है। और अंडर प्रोडक्शन में क्या हुआ कि भाई उसकी हाइट ही नहीं बढ़ रही है, वो आपका बारह, चौदह साल, पंद्रह साल, बीस साल का भी हो गया, फिर भी उसकी हाइट वहीं पे ही स्टिक हो गई है, तीन फुट ही रह गई है। क्यों? क्योंकि उसके, अ, बचपन के टाइम पे, चाइल्डहुड के टाइम पे उसके ग्रोथ हार्मोन ने प्रॉपर फंक्शनिंग नहीं करी, पिट्यूटरी ग्लैंड ने ज्यादा अमाउंट में ग्रोथ हार्मोन नहीं रिलीज किया, जिसकी वजह से उसे ड्वार्फिज्म देखने के लिए मिल गई, बोना देखने के लिए उसे मिल गया, ठीक है। तो these are the two cases जो आपको देखने के लिए मिल सकते हैं। ड्वार्फिज्म जब एक सीवियर अंडर प्रोडक्शन रहेगा और गिंगेटिज्म जब सीवियर ओवर प्रोडक्शन रहेगा, ठीक है भैया जी। चलो Moving on to the next question, the process of reproduction having only one cell or a one parent is called. भाई क्या बोलते हैं? एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन बोलते हैं, जहां पे आपका बाइनरी फिजन भी हम कह सकते हैं। बाइनरी फिजन एक ही सेल से आपका दो डॉटर सेल बन रहे होते हैं, ठीक है। Dash is a duct coming from the urinary bladder which carries the sperm. Urethra, urethra, sorry, हाँ यूरेथ्रा ही होती है, यूरेथ्रा ही होती है आपकी जो आपके स्पर्म को मेल्स में, देखो फीमेल्स में ना यूरिन का एग्जिट पॉइंट अलग होता है और, अ, क्या था स्पर्म के अंदर जाने वाला पोजीशन अलग होता है, दो, अ, प्रोसेस अलग-अलग होते हैं उनके लोकेशन, ठीक है। लेकिन मेल्स में ऐसा नहीं होता, मेल्स में जहां से उनकी यूरिन पास होती है वहीं से ही उनकी स्पर्म का एग्जिट पॉइंट भी होता है, ठीक है। तो urethra is a common point जहां से उनकी यूरिन पैसेज भी होती है और स्पर्म का, अ, स्पर्म का पैसेज भी होता है। और asexual reproduction is one such answer जहां पे एक ही सिंगल पेरेंट रिक्वायर होता है आपके डॉटर सेल्स या फिर आपके रिप्रोडक्शन प्रोसेस करने के लिए, जिसमें आपने कितने सारे पढ़े हैं, फ्रेगमेंटेशन पढ़ा है, रीजनरेशन पढ़ा है, binary fission, multiple fission, budding, ये सारे क्या हैं आपके एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन है, जहां पे एक ही पेरेंट सेल को, एक ही पेरेंट सेल से आपके इतने सारे डॉटर सेल्स बन सकते हैं। Moving on to the next question, list two secondary sexual characteristics of male that are different from that of female. तो भाई growth of Hairs on their face, growth of beard, moustache females में तो नहीं देखने के लिए मिलती है, ठीक है। एंड मस्कुलर मसल्स ग्रोथ, है ना, उनकी जो शोल्डर हो जाते हैं they get broad, उनके जो शोल्डर होते हैं, मसल्स होती हैं उनकी ब्रॉड हो जाती हैं। क्यों? इन्हीं को ही हम सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टरिस्टिक बोलते हैं। और अभी मैंने आपको बताया था किसकी वजह से होते हैं, टेस्टोस्टेरोन की सिंथेसिस की वजह से होते हैं, जो कि कौन प्रोड्यूस करता है मेल्स में, टेस्टीज प्रोड्यूस करता है, और यही टेस्टीज आपकी स्पर्म की फॉर्मेशन में भी मदद करता है, ठीक है। ये टेस्टोस्टेरोन की वजह से आपके ये सारे सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टरिस्टिक्स मेल्स में देखे जाते हैं। और उसने बोला था different from that of female होना चाहिए, तो यही होगा, ठीक है। कुछ बहुत आपके कॉमन होते हैं जैसे कि एक्ने और पिंपल्स मेल्स में और फीमेल्स में दोनों में आते हैं। Ingrown growth of hairs in their pubic part, pubic part under arms में या फिर उनके जेनाइटल एरियाज में हेयर्स देखने के लिए मिलते हैं। ये मेल्स और फीमेल्स दोनों में होता है आपका, ठीक है। हेयर ग्रोथ जो आपके फेस पे होती है मेल्स में, मुस्टैच और बियर्ड, वो फीमेल्स में नहीं देखी जाती है अनटिल एंड अनलेस उनके हार्मोनल डिस्टर्ब ना हो, हार्मोन्स डिस्टर्ब ना हो। और हैवी मस्कुलेचर बताया था, उनके मसल्स क्या हो जाते हैं, ब्रॉड हो जाते हैं, हाथों वाले मेन बाइसेप्स और ट्राइसेप्स जो होती हैं उनकी हैवी हो जाती हैं, जो आपको फीमेल्स में देखने के लिए नहीं मिलती हैं, ठीक है। Identify the hormone whose level in the blood is responsible for above disease. कौन सी डिसीज भाई, कौन सी मेंशन है? अच्छा, डायबिटीज मेंशन है एक्चुअली में, यहाँ पे इनकम्प्लीट सा है, डायबिटीज मेंशन है कि डायबिटीज अगर आपको हो रही है तो पेशेंट के अंदर कौन से हार्मोन का डिस्टर्बेंस देखा जाएगा। तो देखो भाई, पेनक्रियास क्या सिक्रीट करता है, इंसुलिन सिक्रीट करता है, और यही इंसुलिन क्या करता है, आपके ब्लड के शुगर लेवल को मेंटेन करता है। डायबिटीज में क्या होता है, आपकी शुगर लेवल बढ़ जाती है, तो कहीं ना कहीं आपका ये जो इंसुलिन हार्मोन है, it is not functioning proper, not functioning proper, functioning इसकी प्रॉपर नहीं होती है। तो जब आपकी इंसुलिन के प्रोडक्शन ठीक से नहीं हो रही होती है, आपके पेनक्रियास के सेल इंसुलिन नहीं प्रोड्यूस कर रहे होते हैं, उस केस में जो आपका नॉर्मल शुगर लेवल है वो कंट्रोल नहीं हो पाता है और आपको ये डायबिटीज का प्रॉब्लम हो सकता है, ठीक है। चलो here we go with one marker question, और जो आएँगे आपके सेक्शन ए के। और अगर मैं सेक्शन ए की बात करूँ ना तो टोटल ट्वेंटी क्वेश्चंस रहते हैं, ठीक है। टोटल ट्वेंटी क्वेश्चंस रहते हैं आपके। ट्वेंटी क्वेश्चंस में से वन टू सिक्सटीन्थ क्वेश्चन जो रहेगा वो आपके एमसीक्यू बेस्ड रहेंगे। सेवनटीन, एटीन, नाइनटीन और ट्वेंटी क्वेश्चंस जो रहेंगे वो आपके असर्शन एंड बेस्ड क्वेश्चंस रहेंगे, ठीक है। तो फिलहाल हम लोग यहाँ पे दस ही क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लेते हैं, क्योंकि हमने बाकी सारे पोर्शन में क्वेश्चन इंक्रीज कर लिए थे। Which of the following endocrine gland does not exist in pairs? Testes भी पेयर में होती है, एड्रिनल ग्लैंड भी पेयर में होता है, ओवरी भी होती है। Pituitary gland is your correct answer. Pituitary gland pairs में प्रेजेंट नहीं होता है, और ये क्वेश्चन आपके बोर्ड्स के एग्जाम में पूछा जा चुका है, ठीक है। ये क्वेश्चन आपके बोर्ड्स के एग्जाम में पूछा गया है।
चलो Moving on to the next question, the natural pacemaker in the human heart is located in the SA node, which is present in which among the following? और ये जो है आपके राइट ऑरिकल, ऑरिकल का मतलब राइट एट्रियम में प्रेजेंट होता है। एसए नोड जो होती है ये ऐसी नोड होती है जो दिल को धड़कने में, दिल के अंदर इलेक्ट्रिकल इंपल्सेस जनरेट करने में, उसको धड़कने में मदद करती है। और ये एसए नोड जो होती है राइट एट्रियम में प्रेजेंट होती है। Where they, where they are present? Right auricle. Next, The ability of cell to divide into several cells during the reproduction in Plasmodium is called multiple fission. Multiple fission amoeba में और प्लाज्मोडियम में देखने के लिए मिलता है, ठीक है। तो क्या बोलते हैं? मल्टीपल फिजन बोलते हैं, बाइनरी फिजन नहीं, मल्टीपल, बहुत सारे सेल्स बन रहे हैं। Moving on to the next question, here we go with the assertion and reason. The effect of auxin hormone on the growth of root is exactly opposite to that on stem. Auxin hormone increases the rate of growth in the root and decreases the growth of uh, growth in the stem. ये दोनों ही स्टेटमेंट फॉल्स हैं। Both the statements are false, क्योंकि ऑक्सिन का फंक्शन स्टेम में हो चाहे वो आपका रूट में हो, दोनों में ही करेक्ट हो, दोनों में ही सेम रहता है। ऑक्सिन का काम होता है आपके स्टेम की भी लेंथ को इंक्रीज करवाना, रूट की भी लेंथ को इंक्रीज करवाना, तो दोनों में अपोजिट ग्रोथ नहीं होती है, डिक्रीज नहीं करता है ग्रोथ ऑफ स्टेम, इंक्रीज करता है। दोनों ही स्टेटमेंट गलत हैं, क्वेश्चन गलत हो गया यहाँ पे। अगर आपका ई ऑप्शन गिवन होगा तो एजर्शन भी फॉल्स हो जाएगा और रीजन भी फॉल्स हो जाएगा। कभी-कभी बोर्ड्स में आ जाता है ये वाला ऐसा क्वेश्चन भी जहां पे दोनों ही स्टेटमेंट रॉन्ग होते हैं, यहाँ पे ऑप्शन नहीं दिया हुआ है लेकिन बोर्ड्स में आ जाता है, तो याद रखना ये चीज। Next question, the main function of abscisic acid in plants is. Abscisic acid जो होते हैं they are included as the growth inhibitor. Growth inhibitor होते हैं एब्सिसिक एसिड। तो इनहिबिटर क्या होते हैं? ग्रोथ को रोकेंगे, increase the length of the cell नहीं, प्रमोट नहीं करते हैं। हाँ जी, तो inhibit the growth, abscisic acid growth को रोकता है। The breakdown of pyruvate to give carbon dioxide, water and energy takes place in mitochondria. This is the example of aerobic respiration. Aerobic respiration का example है जहां पे आपका ग्लूकोज पायरुवेट में कन्वर्ट हो रहा था और यही पायरुवेट क्या होता है, कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस करता है, वाटर प्रोड्यूस करता है और 38 अमाउंट ऑफ एनर्जी प्रोड्यूस करता है जो कि आपके माइटोकॉन्ड्रिया में होती है। चलो moving on to the next question, the purpose of making urine is to filter out undigested waste from the food. नहीं भाई, अनडाइजेस्टेड फूड को हम लोग, अ, एनस के थ्रू रिमूव करते हैं और उसको हम कहते हैं इजेशन। इजेशन जो होता है यहाँ पे हम अनडाइजेस्टेड फूड को रिमूव करते हैं। किसको? अनडाइजेस्टेड फूड को। और अगर हम नाइट्रोजनस वेस्ट को रिमूव कर रहे हैं, नाइट्रोजनस वेस्ट को रिमूव कर रहे हैं तो वी आर फॉर्मिंग यूरिन, और ये यूरिन जो होती है आपकी by the process of excretion remove होती है, ठीक है। तो पहला स्टेटमेंट तो फॉल्स हो गया। Kidney filter the waste and produces urine, yes it is the true statement. तो assertion is false but reason is true. D will be your correct answer.
In a nephron the network of tiny capillaries are called glomerulus. Nephron का डायग्राम बताया था मैंने आपको, इस तरीके से कप शेप्ड स्ट्रक्चर होता है। This is the cup shaped structure और इस कप शेप्ड स्ट्रक्चर को क्या बोलते हैं हम? बोमैन कैप्सूल। क्या बोलते हैं? बोमैन कैप्सूल बोलते हैं। इन्हीं के अंदर क्या प्रेजेंट होती हैं? टफ्ट ऑफ कैपिलरीज प्रेजेंट होती हैं, जिसको हम क्या बोलते हैं? ग्लोमेरुलस बोलते हैं। तो A will be your correct answer. ठीक है, चलो Moving on to the next question. In females, the egg is carried from the ovary to the womb through a thin oviduct or fallopian tube. This is the true statement. बिल्कुल ट्रू है ये. The uterus opens into the vagina through the cervix. Uh, uh, vagina, cervix and vagina होता है। हाँ, तो ये भी स्टेटमेंट ट्रू है। दोनों स्टेटमेंट ट्रू है बट करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है। Both the statements are true but not the correct explanation, क्योंकि अगर मैं आपका यूट्रस बनाऊंगी, ठीक है, अगर मैं आपका यूट्रस बनाऊंगी तो भाई सबसे पहले आपका आता है ovary, fallopian tube, uterus, cervix and vagina. Vagina is the last part. तो यूट्रस वजाइना में ओपन होता है, लेकिन किसके थ्रू? सर्विक्स के थ्रू, बीच में सर्विक्स आएगा। दोनों स्टेटमेंट ट्रू है लेकिन एक्सप्लेनेशन करेक्ट नहीं है आपका, ठीक है। Transpiration is not affected by chlorophyll, humidity, wind velocity, temperature. देखो टेम्परेचर इंक्रीज होगा, ट्रांसपिरेशन इंक्रीज होगा। विंड तेज होगी, हवा तेज चलेगी तो ट्रांसपिरेशन भी तेज होगा। ह्यूमिडिटी इंक्रीज होती है तो ट्रांसपिरेशन डिक्रीज हो जाता है। क्लोरोफिल का कोई इंपॉर्टेंस नहीं होता ट्रांसपिरेशन में। लॉस ऑफ वाटर, यहाँ पे ना कपड़े सुखाने वाला एग्जाम्पल ले सकते हो। जब आपका टेम्परेचर बहुत ज्यादा होता है तो कपड़े जल्दी सूख जाते हैं, हवा बहुत तेज चल रही होती है तो कपड़े सूख जाते हैं। क्यों? क्योंकि उसमें से लॉस ऑफ वाटर हो रहा है। ह्यूमिडिटी, चिपचिपी नमी बहुत ज्यादा होती है एनवायरनमेंट में तो कपड़े नहीं सूख पाते हैं, क्योंकि ऑलरेडी इतना सारा पानी है आपके एनवायरनमेंट के अंदर और इतना सारा पानी कहाँ जाएगा। तो भाई ये तीनों ही ऑप्शन गलत हो जाते हैं। D will be your correct answer, क्योंकि क्लोरोफिल का कोई रोल नहीं होता है ट्रांसपिरेशन के प्रोसेस में। चलो भैया, this is the end of our session. तो हमारा सेशन यहाँ पे खत्म होता है, लेकिन मैं आप लोगों से एक ही रिक्वेस्ट करूंगी कि, अ, मिड टर्म के टेस्ट पेपर्स को, मॉक टेस्ट पेपर्स को डाउनलोड करना ना भूलना। अगर आपको नहीं पता है तो मैं आपको बता देती हूँ, आपके सेशन के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही, ये आपका सेशन है, इसी सेशन के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको mid term free resources with solution दिख जाएगा। इसी एक्सेल शीट के अंदर, इसी पीडीएफ के अंदर आपको सब कुछ मिल जाएंगे, ncert के सॉल्यूशंस भी, हमारे हैंड रिटन नोट्स भी, एंड इवन मिड टर्म के टेस्ट पेपर भी। ये सारे टेस्ट पेपर आपके फ्री ऑफ कॉस्ट है, कुछ भी पैसे का पेमेंट आपको यहाँ पे नहीं करना। एंड इवन पांच पांच मॉक टेस्ट पेपर है तो पांच मॉक टेस्ट पेपर फाइव इंटू थर्टी कर सकते हो, कितने सारे क्वेश्चंस हो गए सिर्फ और सिर्फ मिड टर्म्स के लिए आपके। तो मेक श्योर जरूर करना कि आप इसे डाउनलोड करना ना भूलें, ये पीडीएफ आपकी फ्री ऑफ कॉस्ट है। बस जाते जाते टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा ताकि आपको proper time to time update मिल जाए कि मैं कब सेशन को लेकर के आ रही हूं। और इन केस अगर आपको लगता है कि आपको मुझसे कोई पर्सनल क्वेश्चन पूछना है या फिर कोई क्वेरी है, डाउट है, तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे अप्रोच कर सकते हैं। खुशबू अंडरस्कोर भाटिया मेरा इंस्टाग्राम का अकाउंट है।
तो बस अब जाते जाते मेरे प्यारे सारे से सेल्स मैम के सेशन को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अब हम फिर मिलेंगे चलते चलते ऐसे ही नेक्स्ट अमेजिंग सेशन में। तो bye guys and take care.